गर्मी के मौसम में ना केले बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं और जब कभी आपको ऐसा लगे कि घर में ढेर सारे केले हैं लेकिन वो केले ख़त्म नहीं हो पाएंगे, ख़त्म होने से पहले ख़राब हो जाएंगे, तो ऐसे में आप इस टिप्स को फॉलो कीजिएगा। केले को छील के छोटे-छोटे पीसेस में रफली काट लीजिएगा। उसके बाद इसे किसी भी टिफ़िन में डाल के डीप फ्रीज़र में रख दीजिएगा। ये केले फ्रोज़न हो जाएंगे और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। तो केले को यहाँ पे मैंने डीप फ्रीज़र में रख दिया था और ये देखिए मैं इसे तीन दिन बाद आपको दिखा रही हूँ। ये अच्छे से जम गया है, टाइट हो गया। एक हफ्ते तक भी आप फ्रिज में रखिए इसे, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और मैं तो अक्सर ये करती हूँ, घर में जब एक्स्ट्रा केले होते हैं तो मैं काट के उसे डीप फ्रीज़र में रख देती हूँ और जब मुझे इसका इस्तेमाल करना होता है तो मैं निकाल के उसका फटाफट से शेक वगैरह बना लेती हूँ। चाहे तो आप इसका स्मूदी भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे जार में मैंने केले डाल दिए हैं, जितना इस्तेमाल करना है यूज़ करती हूँ और वापस फ्रिज में रख देती हूँ। तो इसका यहाँ पे मैं banana shake बना रही हूँ। तो एक कप यहाँ पे मैंने ठंडा दूध डाल दिया है और उसी के साथ मैं डाल रही हूँ खजूर। चाहे तो यहाँ पे आप चीनी, शहद, गुड़ किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हेल्दी तरीके से बना रहे हैं तो बस इसमें मैंने खजूर डाल के जार का ढक्कन लगा के इसे बिल्कुल स्मूथ होने तक ग्राइंड कर लिया है। आज का ये टिप्स आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अपने फ्रेंड्स फैमिली में शेयर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाइएगा, आने वाले सारे लेटेस्ट वीडियो को आप आसानी से देख पाएंगे। तो यहाँ पे फटाफट से मैंने इसे ग्लास में निकाल लिया था और थोड़ी सी इसकी गार्निशिंग कर दी थी। गार्निशिंग करते ही इसका लुक चेंज हो जाता है, मतलब लगता है कब इसे उठा के पिया जाए। तो देखा आपने, अगर घर में केले रखे हों तो उसे किस तरीके से फ्रोज़न करके हम banana shake बना सकते हैं। टेस्ट में कोई अंतर नहीं आता है और केला ख़राब भी नहीं होता है। तो फटाफट से इसका आनंद उठाते हैं। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।